रिवजिले के जवा जनपत अंतर कर चोखंटी धान उपारचन केंद्र में समूध और खरीदी केंद्र संचालित किया जा रहा है। चोखंडी सिवपूर्भा धान खरीदी केंद्र आप देख सकते हैं पीछे किसानों का यहां आना जाना लगातार बना हुआ जिनका स्लॉट आज बुक है उनकी खरीदारी हो रही है। यहां पर कई किसान हैं जिन से हम समझेंगे कि इस खरीदी केंद्र पर क्या सुविधाये मिल रही हैं और उनको किन परिसानियों का सामना करना पड़ रहा है। हमारे साथ है यहां इस धान खरीदी केंद्र के सुपर वाइजर प्रकास मिस्ट्रा यहां इस जंगली छेत्र में धान को हर तरह की परिसानियों से बचा कर परिवहन करके वियर हाउस तक पहुचाने में आपको किती मुस्किलों का सामना करना पड़ता है। देखिए मुस्किलों को सामना तो जरूर हमें सुरू-सुरू में करना पड़ा है जैसे कि हमें स्टार्टिंग में परिवहन की समस्या हो रही थी लेकिन अब बरतबान समय पर परिवहन हमारे यहां से परड़े चार गाड़ियां माल लोड़ होके जा रहा है बेर हाउस तक पहुंचाए जा रही है और किसानों का भी अच्छा सायोग मिल रहा है किसान हमाई हमारे सब समय पर आते हैं अपने धान की तौलवाई करवाते हैं और किसान भायों को पूरी सुब्धाय दी जा रही हैं जैसे कि टेंट बगस्था बैठने के लिए पानी पीने के लिए दौल नहीं हो पाती है तो अगर वो गाड़ी लेकि आ गए हैं भाड़े पे हैं या कि दूर है वापस जाना उनको महगा पढ़ता है तो उनको रुकने के लिए हमने विवस्था कर रही है और ठंड से बचने के लिए रजाई गद्दे और रात में अलाव हां सेकने के पे नुक्त हमारे 0डल अधिकारी भी आते हैं समस्में पर जांच करते हैं किषानों से जांच परक्र रक्करते हैं और शर्विर के साथ मिलके और पूरी जाजा की जाती है यहां पे और खिसानों से भी अपनी पत्फार्ट करते हैं कि उन के साथ कोई अन्याय तो नहीं कि जा रहा है और अभी तक की खरीदी में हमारे तरफ से कोई ऐसी गलती नहीं की गई है जो थोड़ी बहुत रूतियां हुई थी हमने उसके सुधार किया है अभी तक का काम हमारा बहुत अच्छा चल रहा है किसान भायों कभी पूरा स्रहोग मिल रहा है ठीक है आप एक बोरी म जो यह होती है इनका बजन 600 ग्राम की लगभग इनका बजन होता है और 40 किलो जो है तो धान का बजन लिया जाता है कुछ किसान भाई है हमाय साथ जो यहां अपने धान के लिए आए हुए धान लेकर और धान की तौलवाई इनकी जारी है इनसे कुछ हम सवाल पूछते हैं इस धान खरीदी के अंदर में सासन द्वारा जारी गाइड लाइन किसानों के लिए उसका पालन किया जाता है जी विलकुल एक दम पूरा आपको कोई असुभधाय नहीं कोई असुभधाय नहीं है तो धान ले जाने में यहां बजन कराने में और किसी समस्या नहीं कोई सम झाल